रश्मि ने जैसे ही सुना कि उसकी सास कुछ दिनों के लिए उसके पास रहने के लिए आने वाली है तो उसका सिर भारी हो गया। उसे ये लगने लगा कि उसकी सास उसके पास आ जाएगी तो उसकी प्राइवेसी में दखल होगा। साथ ही साथ सारा दिन सास की तीमारदारी भी करनी पड़ेगी। यही सोच सोच कर उसका चेहरा उतरा हुआ था। उसका इस तरह से उतरा चेहरा देखकर आकाश ने पूछा कि,
अब क्या बात है रश्मि, सब ठीक तो है ना? तुम्हारा चेहरा इतना उतरा उतरा क्यों लगता है आजकल?
नहीं तो ऐसा तो नहीं है। अच्छा आकाश माँ जी कितने दिनों के लिए गांव से हमारे यहाँ रहने आ रही हैं?
क्या मतलब कितने दिनों के लिए आ रही हैं? उनका घर है, उनकी जब तक मर्जी होगी वो यहां रहेंगी। आखिर वो पहली बार मेरे पास आ रही हैं।
आकाश के इस तरह बोलने से रश्मि चिढ़ गई और उसने चिढ़कर कहा, हाँ तो मैंने ये कब कहा कि उनकी जब तक मर्जी होगी वो नहीं रुकेंगी? ये घर उनका भी तो है। लेकिन वो क्या है ना कि अगर वो ज्यादा दिन रुकेंगी तो फिर हमारी प्राइवेसी पर फर्क पड़ेगा। ऊपर से सारा दिन एक पांव पर उनके लिए खड़ा रहना होगा, उनके लिए ये करना पड़ेगा, उनके लिए वो करना पड़ेगा।
क्या रश्मि, तुम माँ को नहीं जानती क्या? वो अपना काम खुद करती हैं, और अगर तुमने उनके लिए कुछ कर भी दिया तो कौन सा पहाड़ टूट जाएगा?
हाँ, पहाड़ क्यों टूटेगा? मैं तो हूं ही नौकरानी इस घर की, जो भी मुंह उठाकर यहाँ आएगा मैं करूंगी सेवा। आकाश बातों को बढ़ाना नहीं चाहता था, इसलिए वो चुप हो गया। अगले दिन जब वो सुबह सुबह अपनी माँ को लाने स्टेशन जा रहा था तो कहाँ चल दिए सुबह सुबह?
क्या रश्मि, तुम्हें पता नहीं है आज माँ आने वाली है, उन्हें लाने स्टेशन जा रहा हूं।
तुम्हारी माँ कोई बच्ची है क्या जो उन्हें लाने स्टेशन जा रहे हो?
ये तुम कैसी बातें कर रही हो? माँ पहली बार यहां आ रही हैं।
हाँ तो खो जाएंगी क्या वो? आकाश को रश्मि की बात पर बहुत गुस्सा आया, लेकिन उसने उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दिया और बाहर गैरेज से अपनी कार निकाली और माँ को लाने स्टेशन की ओर निकल पड़ा। स्टेशन जाते जाते वो पुरानी बातों के बारे में सोच रहा था। अरे तुम अभी तक सो रहे हो, मम्मी को लाने नहीं जाओगे स्टेशन?
रश्मि, आज तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, सुबह से तीन चार लूज मोशन भी हो गए। सुनो ना, मैं कैब बुक कर देता हूँ, मम्मी जी आ जाएंगी।
तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, मम्मी अकेले आएंगी?
रश्मि, मम्मी जी तो कई बार यहाँ आ चुकी हैं, हर बार मैं तो जाता ही हूं ना उन्हें लाने। आज तबीयत थोड़ी नासाज लग रही है इसलिए बोल रहा हूँ।
आकाश की बातों को सुनकर रश्मि का मुंह और चढ़ गया। देखो आकाश, दो तीन लूज मोशन होने से ना आदमी की हालत ऐसी तो नहीं होती कि वो कोई काम नहीं करे। अगर तुम नहीं जाओगे मम्मी को लाने तो मुझे जाना होगा।
ठीक है बाबा, मैं जा रहा हूँ।
चलो अब लेट मत करो। रश्मि की माँ यानी आकाश की सास अक्सर उनके यहाँ आती रहती थी, कभी एक महीने तो कभी दो महीने। पिछली बार तो वो छह महीने रह कर गई थी, लेकिन इन छह महीनों में आकाश ने कभी भी रश्मि से ये नहीं कहा कि तुम्हारी मम्मी के आने से हमारी प्राइवेसी में दखलंदाजी होगी। लेकिन इस बार उसकी माँ ने यहाँ आने का क्या कह दिया, उसका तो मूड ही खराब हो गया।
आकाश स्टेशन पहुंचा। ट्रेन आ चुकी थी। वो भागकर प्लेटफॉर्म पहुंचा तो उसकी माँ सावित्री देवी उसी का इंतजार कर रही थी।
चरण स्पर्श माँ।
खुश रहो बेटा, बहू कैसी है?
अरे पहले मेरा हाल समाचार ले लो, फिर बहू का पूछना।
तू तो सामने खड़ा है, तुझे तो देख ही रही हूँ कि तू ठीक है। मेरी बहू कैसी है?
ठीक ही है माँ।
ऐसे क्यों कह रहा है? ठीक ही है, झगड़ा करके आया क्या उससे?
अरे नहीं माँ, मैं भला क्यों झगड़ा करने लगा। अच्छा चल अब घर चल, सारी जासूसी यहीं कर लेगी तू।
अपने बेटे की बात सुनकर सावित्री देवी हंस पड़ी। आकाश उन्हें लेकर घर पहुंचा। रश्मि का मुंह अभी भी उतरा हुआ ही था। उसने अनमने ढंग से अपनी सास को प्रणाम किया और किचन में चली गई। आकाश ने ये बात भांप ली। सावित्री देवी जब स्नान करने गई तो वो किचन में गया और रश्मि से बोला,
क्या हुआ रश्मि, तुमने माँ से ठीक से बात तक नहीं की? अरे कोई इस तरह स्वागत करता है क्या अपनी सास का?
तो मैं क्या करती, आरती उतारती क्या उनकी? तुम भी ना हद करते हो आकाश। देखो जितना मुझसे बनेगा मैं उतना करूंगी। तुम इस तरह बीच बीच में आकर मुझे ज्ञान मत दो कि ये करो वो करो। वो ये बातें कर ही रहे थे कि सावित्री देवी वहां आ गई। अरे क्या बात हो गई, कौन ज्ञान दे रहा है?
अरे है कुछ नहीं माँ।
बहू सच सच बता, क्या बात है, कौन किसको ज्ञान दे रहा है? वैसे मुझे लगता है कि ये काम आकाश का ही होगा। क्यों रे, क्यों तंग कर रहा है मेरी बहू को? चल जाकर तू अपना काम कर, और हाँ बहू तू भी जाकर आराम कर, मैं बना देती हूँ खाना। रश्मि की तो जैसे मन की मुराद पूरी हो गई। वो किचन से निकलकर अपने कमरे में गई और अपनी माँ से फोन पर बातें करने लगी। आकाश की माँ जो ट्रेन से थक कर आई थी, रश्मि ने उनसे एक बार भी नहीं कहा कि माँ जी आराम करिए, मैं हूं ना। आकाश ने ये सब देखा, लेकिन उसने इसलिए चुप्पी साध ली कि घर में कोई कलेश ना हो। अरे हाँ मम्मी, तुम क्यों टेंशन लेती हो? सास है तो अपनी जगह पर, मैं उनका शासन यहाँ थोड़ी चलने दूंगी। आते साथ ही किचन में लगा दिया है। और हाँ ध्यान रखना, आकाश ज्यादा माँ के पल्लू से लिपट कर ना रहे, उसे अपनी मुट्ठी में रखना है तुझे। अरे हाँ माँ, ये भी कोई बोलने की बात है। रश्मि की सास बहुत ही अच्छी थी, वो उसे बहुत प्यार भी करती थी। ना तो वो उसे किसी चीज के लिए टोकती और ना ही किसी बात के लिए रोकती। जब से वो उसके पास रहने आई थी, घर का सारा काम भी वही करती थी। लेकिन इसके बावजूद रश्मि का मूड अपनी सास को देखकर हमेशा ऑफ ही रहता था। वो उनसे सीधे मुंह बात भी नहीं करती थी। आकाश सब देखकर भी चुप रहता। सावित्री को भी इसकी वजह समझ नहीं आती थी। एक दिन उन्होंने रश्मि से इस बारे में पूछा तो, गजब करती हैं आप, आपको भी यही लगता है और आपके बेटे को भी। क्या चाहती हैं आप और क्या चाहता है आपका बेटा? मैं क्या करूं जो आप लोगों को लगे कि मैं बहुत खुश हूं आपके आने से? धूप बत्ती दिखाऊं क्या आपको माँ जी? इसलिए मैं नहीं चाहती थी कि आप हमारे साथ रहे। खामखा की गलत फहमी पैदा करती हैं आप। नहीं बहू, ऐसा तो नहीं है। ऐसा है तभी तो बोल रही हूँ। वैसे एक बात बताइए, आजकल के समय में कौन एक एक सप्ताह जाकर किसी के यहाँ रहता है? अरे तमाम तरह के खर्चे होते हैं, अपनी प्राइवेसी भी तो होती है, लेकिन लोगों को इससे क्या, बस आ जाना है कबाब में हड्डी बनकर। सावित्री देवी को अपनी बहू की बात बहुत बुरी लगी, लेकिन वो चुप रही। अपने बेटे की जिद पर वो आ तो गई थी, लेकिन अब उन्हें लगने लगा था कि कहीं उनके कारण उनके बेटे और बहू में दूरी ना आ जाए।
सावित्री देवी अगले ही दिन गांव लौट गई। आकाश को अपनी माँ के जल्दी जाने का कारण पता था, लेकिन फिर भी वो खामोश रहा। लेकिन उसके मन में ये बात बार बार घूमती रही कि रश्मि अपनी माँ और उसकी माँ में बहुत अंतर करती है। इसी बीच एक दिन की बात है, रात के यही कोई साढ़े ग्यारह बज रहे थे, तभी आकाश के नंबर पर एक कॉल आया। रश्मि उस समय सोई हुई थी, इसलिए वो कमरे से बाहर निकलकर बात करने चला गया।
अरे इतनी बड़ी बात हो गई और अब बता रहे हैं, मैं तुरंत दो लाख रुपए आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास तो अभी इतने ही हैं, लेकिन कल तक बाकी के पैसे भी भेज दूंगा।
आकाश बातें कर ही रहा था, तभी पीछे से रश्मि आई और आकाश पर चीखते हुए बोली, अरे लुटा दो ना, सब कुछ लुटा दो ना अपनी माँ पर। दो लाख या पांच लाख भेज दो उन्हें, मेरे गहने जेवर भी भेज दो और खुद रोड पर आ जाओ।
ये सब तुम क्या बकवास कर रही हो रश्मि?
मैं बकवास कर रही हूँ? मैं? अरे तुम्हारी माँ तो गजब की विलन है। घर में थी तो लड़ाई करवा रही थी, अब गांव चली गई तो वहां भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है। ये कहकर रश्मि ने आकाश के हाथ से मोबाइल छीना और गुस्से से फोन पर बोलने लगी, अरे क्यों क्यों मेरे परिवार को आप तोड़ने पर तुले हुई हैं? आपको शर्म नहीं आती क्या? कान खोलकर सुन लीजिए, आकाश यहाँ से एक रुपए भी आपको नहीं भेजेगा। अरे हमारे पचास खर्चे हैं और आप हैं कि भिखारियों की तरह हाथ फैलाकर इन्हें इमोशनल ब्लैकमेल कर रही हैं।
अब रश्मि बेटा, ये तुम किसे इतना सुना रही हो? ये मैं हूँ, तुम्हारा पापा।
रश्मि ने जैसे ही फोन की दूसरी ओर से अपने पापा की आवाज सुनी वो शॉक्ड रह गई। उसकी हालत काटो तो खून नहीं वाली हो गई। कांपते होठों से उसने कहा, पापा आप? रश्मि की माँ को अचानक हार्ट अटैक आया था। वो अस्पताल में एडमिट थी। उनका ऑपरेशन होना था और इसके लिए पांच लाख रुपए की जरूरत थी। रश्मि घबरा न जाए इसलिए उसके पापा ने आकाश के नंबर पर फोन किया था, क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं थे। सारी सच्चाई जानकर रश्मि की आंखों में आंसू आ गए। पहली बार उसे एहसास हुआ कि वो कितनी गलत है। आ, आकाश, आकाश मुझे माफ कर दो। तुम मेरी माँ के लिए, मेरे परिवार के लिए इतना कुछ कर रहे हो और एक मैं हूँ कि जब माँ जी यहाँ आई तो उनको यहाँ से भागने पर मजबूर कर दिया।
जिस तरह तुम्हारी माँ है वैसे ही मेरी भी माँ है। उन्होंने ही मुझे नौ महीने कोख में रखकर अपना खून पिलाया है, तभी मेरा अस्तित्व है। माँ माँ होती है, इसमें अंतर नहीं करना चाहिए कि ये मेरी माँ है और ये तेरी माँ।
आकाश की बातों को सुनकर रश्मि की आंखें फिर भर आईं। उसने अगले ही दिन अपनी सास को फोन किया और उनसे माफी तो मांगी ही, दो दिन बाद उन्हें अपने पास शहर भी ले आई। अब वे सभी साथ रहते हैं। सास को मारा माँ को दुलारा की सोच से रश्मि अब आजाद हो गई है। सीमा और राधा दोनों सगी बहनें थीं, मगर दोनों के स्वभाव में जमीन आसमान का अंतर था। राधा जहां स्वभाव से विनम्र और दरियादिल थी, वहीं सीमा एक नंबर की स्वार्थी और लालची थी। कॉलेज खत्म होने के बाद उनके माँ बाप ने उनकी शादी करने का फैसला किया। चूंकि सीमा बड़ी थी इसलिए पहले उसकी शादी तय की गई। एक दिन घर में सीमा और राधा अपने माता पिता के साथ बैठे हुए थे।
सीमा बेटा, मैंने तुम्हारे लिए एक लड़का देखा है, ये देखो, ये उसकी फोटो है।
ये तो बताइए पापा कि लड़का कितना पढ़ा लिखा है, उसका घर परिवार कैसा है। मैं नहीं चाहती कि मेरी शादी किसी कम पढ़े लिखे या गरीब से हो जाए।
अरे बेटा, लड़का बैंक में ऊँचे पद पर है। अच्छा खाता पीता घराना है उसका। रुपए पैसों की कोई कमी नहीं है।
तो फिर ठीक है, मुझे मंजूर है ये रिश्ता। निश्चित समय पर बड़े धूमधाम से सीमा की शादी कर दी गई। चूँकि सीमा बड़ी बेटी थी, इसलिए उसके पापा ने शादी में कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने अपनी हैसियत से ज़्यादा खर्च किया इस शादी पर। इसकी वजह से उन पर अच्छा खासा कर्ज भी हो गया। कुछ समय बाद राधा भी शादी के लायक हो गई। एक दिन,
सुनो जी, मैंने राधा के लिए भी एक लड़का देखा है। ये लोग सीमा के ससुराल वालों जितने अमीर तो नहीं हैं, मगर शहर में उनका अपना घर और अपनी किराने की दुकान है।
अपनी राधा खुश तो रहेगी ना वहाँ?
हाँ हाँ क्यों नहीं? चाहता तो मैं भी था कि सीमा की तरह राधा की शादी भी बड़े धूमधाम से करूँ, मगर पैसे की समस्या सामने खड़ी है। कितने बड़े बड़े घरों में उसके लिए रिश्ता देखा, मगर पैसों की वजह से बात आगे नहीं बढ़ पाई।
तभी राधा वहाँ आ जाती है। वो अपने माता पिता की सारी बातें सुन चुकी थी। आप चिंता मत करो पापा, आपने जहाँ मेरा रिश्ता तय किया है, मैं वहीं खुश रहूँगी। मुझे तो बस आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए। राधा की बातें सुनकर उसके पिता को थोड़ी शांति मिली। निश्चित समय पर बड़े ही सीधे साधे तरीके से राधा की भी शादी हो गई। राधा के ससुराल में केवल उसकी सास थी, जो अक्सर बीमार रहा करती थी। राधा ने आते ही घर की सारी ज़िम्मेदारी अपने सर ले ली, जिससे उसकी सास को बड़ी राहत मिली। राधा दिन भर घर का काम करती थी और समय मिलने पर वह दुकान के कामों में अपने पति का हाथ भी बटाती थी। उधर सीमा की ज़िंदगी ऐशो आराम से गुजर रही थी। कभी शॉपिंग तो कभी किटी पार्टी। उसका सारा समय इन्हीं चीज़ों में बीतता था। एक दिन राधा और उसके पति दुकान पर थे। तभी वहाँ एक चमचमाती कार आकर रुकी। उसमें से सीमा और उसके पति निकले। सीमा के हाथ में मिठाई का डिब्बा था। दोनों दुकान में गए और सीमा राधा को मिठाई का डिब्बा देते हुए बोली, तेरे जीजा जी ने आज ही इस कार की डिलीवरी ली है। पूरे बीस लाख की कार है। मैंने सोचा ये खुशखबरी राधा को दी जाए। दरअसल सीमा राधा को जलाने के लिए अपनी कार दिखाने वहाँ आई थी, मगर भोली भाली राधा उसकी इस चाल को समझ नहीं पाई। मगर राधा का पति अनिल इन बातों को समझ गया। सीमा और उसके पति के जाने के बाद अनिल बोला,
तुम्हारी बहन यहाँ खुशखबरी देने नहीं आई थी, बल्कि हमें जलाने के लिए यहाँ आई थी। वो जानती है ना कि हमारी हैसियत नहीं है ना कार खरीदने की, इसलिए अपनी नई कार दिखाकर हमें जलाना चाहती थी।
नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है। वो भला हमें क्यों जलाना चाहेगी?
ऐसी ही बात है, उसे पता है ना कि मैं कभी कार नहीं खरीद सकता। मामूली दुकानदार जो हूँ, और उसका पति तो बैंक में बड़ा अफसर है ना।
क्यों? किसने कहा कि तुम कभी कार नहीं खरीद सकते? तुम ज़रूर कार खरीदोगे। अरे, सीमा का पति तो बैंक में नौकरी करता है। एक हिसाब से देखें तो वो बैंक का नौकर है। उसे बैंक के हिसाब से काम करना पड़ता है। मगर यहाँ तुम तो अपने मालिक खुद हो। तुम जैसे चाहो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम कर सकते हो। अगर तुम ठान लो तो कुछ भी कर सकते हो। मैं हर कदम पर तुम्हारे साथ हूँ। देखना, थोड़ी ही दिनों में तुम एक कार क्या दस कारों के मालिक बन जाओगे। उसने सारी चिंता छोड़कर जी तोड़ मेहनत करना शुरू किया। वो रोज़ाना सुबह सात बजे दुकान खोलता था और देर रात दस बजे तक दुकान पर ही रहता था। दोपहर के बाद राधा भी उसका हाथ बटाने दुकान पर आ जाती थी। राधा और अनिल दोनों ही स्वभाव से कोमल थे। ग्राहकों से बड़ी ही विनम्रता से बात करते थे। इसका नतीजा ये होता था कि जो भी एक बार उनके यहाँ से सामान ले जाता, वो फिर बार बार वहीं आता था। ग्राहकों को कम दाम में अच्छा माल देने के लिए राधा और अनिल ने एक शानदार योजना बनाई। वो दुकान का सामान शहर के व्यापारियों से न खरीदकर सीधे दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों से मंगाने लगे। इससे ग्राहकों को भी अच्छा सामान मिल जाता था और दुकान में मुनाफा भी ज़्यादा होता था। इस तरह धीरे धीरे कुछ ही सालों में अनिल ने राधा के नाम से कई किराने, फल सब्जियों और डेयरी उत्पादों की दुकानों का शुभारंभ किया और उनका नाम रखा राधा ग्रोसरी मार्ट। अब अनिल और राधा की शहर में कई ग्रोसरी दुकानें थीं। उनकी गिनती अब शहर के जाने माने और अमीर हस्तियों में होने लगी थी। राधा की सास तो खुशी से फूली नहीं समाती थी, वो सबसे कहती थी, अरे मेरी बहू तो साक्षात लक्ष्मी का रूप है, वो इस घर में आई और देखो घर को क्या से क्या बना दिया। साक्षात लक्ष्मी है मेरी बहू, मिट्टी को हाथ लगा दे तो सोना बन जाए। एक दिन अनिल नई कार लेकर घर आया। अरे फिर नई कार ले आए।
<laughs> मैं कुछ नहीं कर रहा, ये तो तुम्हारी बात ही सच हो रही है।
कौन सी बात?
अरे, तुमने ही तो कहा था ना कि मैं एक नहीं दस कारों का मालिक बनूँगा। लो, उनमें से सात तो आ गई, बस अब तीन और बची हैं।
राधा खिलखिलाकर हंस दी।
चलो, इसी खुशी में तुम्हारी बहन के घर मिठाई दे आए।
दोनों मिठाई लेकर सीमा के घर चले। कार से उतरकर दोनों उसके घर के अंदर पहुँचे। अंदर सीमा और उसके पति में लड़ाई चल रही थी। इस लड़ाई की धुन में उन्हें पता ही नहीं चला कि कब राधा और अनिल वहाँ आए।
अरे मैं पूछती हूँ कि ज़रूरत क्या थी बैंक में पैसे गबन करने की? तुम्हारी जमानत करवाने में घर की सारी जमा पूंजी खर्च हो गई। पर से बैंक ने तुम्हें नौकरी से भी निकाल दिया है। घर में एक पैसा भी नहीं है, घर, गाड़ी सब गिरवी पड़े हैं। तुम्हारे एक गलत कदम ने सब मिट्टी में मिला दिया।
मैंने क्या अपने लिए बैंक से पैसे गबन किए थे? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम्हें ही शौक चढ़ा था पार्टी करने का, शॉपिंग करने का। अब भुगतो।
देखो जी, ताने मत मारो। कोई और लड़की होती तो अब तक तुम्हें ठेंगा दिखाकर अपने मायके चली गई होती।
तो तुम भी चली जाओ ना, किसने रोका है तुम्हें?
जानते हो ना कि मेरे मायके की हालत खराब है, इसीलिए शेर बन रहे हो। अभी वो लोग झगड़ ही रहे थे कि उनकी नज़र अनिल और राधा पर पड़ती है। सीमा रोते हुए राधा से लिपट जाती है।
अरे, आप लोग यहाँ, मैं मैं आपको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग सब जान चुके हैं। मैंने सुना है इस महीने आप एक नई ग्रोसरी स्टोर खोलने वाले हो। अगर वहाँ का मैनेजर आप मुझे बना दें तो बड़ी कृपा होगी। हमारे घर की हालत तो आप देख ही रहे हैं, आपसे कुछ छुपा हुआ नहीं है।
अनिल और राधा ने एक बार एक दूसरे की ओर देखा और फिर सीमा के पति को हाँ बोल दिया। अब सीमा का सारा घमंड चूर चूर हो गया था। एक समय में जिसे वो अपनी दौलत की झूठी शान दिखाकर जलाना चाहती थी, आज वो उसी के रहमो करम पर थी। उसे एहसास हो गया था कि दौलत पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए।